बांडीपूरा जिला परशासन ने अलीज स्पोर्ट्स अकादमी के सहयोग से पहली बार बांडीपूरा के आठ बतु चेतर में शीत कालीन परियटन और शीत कालीन खेलों के लिए छेतर की चमता का पता लगाने के लिए एक भब्यकारिक्रम का आयोजन किया उपायुक्त डॉक्टर और अवर्शा अहमत के नेतुरित में सैक्रों इवाओं के कारवा का अस्थानी अकलाकारों द्वारा गुंजीर्या गीतों से स्वागत किया गया कश्मीर रोड सेफ्टी फांडेशन ने ट्रैफिक पुलिस के सहयोग से सडक सुरक्षा भ्यान चला इस दौरान वाहन चालकों को बेल्ट, हेलमेट और अने यातायात नियमों की जानकारी दी गई वहीं ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक नियमों का उलंगन करने वालों पर जुर्माना भी लगाया हमारा मकसद ही है हर दिन हम आन रोड आप ये ड्रैफिक करते हैं मकसद ही है लोगों का उवेर करना ट्राफिक टूल्स के बारे में समझाना क्योंकि बहुत आसान है ज़ए बहुत जादा नेगलेक्ट करते हैं इस चीज़ को हमारी खुद की जानों के लिए है ये हमारी अब भी जाना वाकी है उनके लिए हमार अलग डिस्ट्रिक्स में जाकर आप ये जो बेसिक ट्राफिक रूल्स है जैसे कि सीड़ बैट लगाना या हलमेट लगाना वो चीज़े हम लोगों को यहां पर बता रहे हैं कि आप बेसिक जो ट्राफिक रूल्स है वो फॉलो कीश रहा है इस सब को मतनाजर रखते हुए अब कश्मीरी यूथ सड़क पे उतर आया है ट्राफिक पुलिस के इस्तिराक से उन्होंने प्रोग्राम चलाया है बढ़गाम में बेदारी प्रोग्राम चलाया है और लोगों को खासकर जो ड्राइवरान हजरात है तलकीन की गई कि सीट बिलेट और हैलमट लगाना कितना जरूरी है साथ ही जो रॉंग पार्क की हुई गाडिया थी उनको चालान किया गया क्यूंकि रॉंग पार्किंग से ट्राफिक जाम होता है और आयरोज जो बढ़गाम की में प्रोब्लिम है बढ़गाम के रोड पहले से ही काफी तं आब तसेंट